नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Portulaca प्लांट के बारे में। बारिश के मौसम में कैसे हमें इसकी केयर करनी है और क्या कंपोस्टिंग करनी है, इसकी कटिंग्स के मैं आपको कुछ रिजल्ट दिखाऊंगा जो कि बहुत ही शॉकिंग है। शायद आप लोग पहले से ना जानते हो ये चीज़ें, या फिर हो सकता है कि आप जानते हो, पर फिर भी मैं रिजल्ट के साथ दिखाऊंगा आपको इसकी कटिंग्स के लिए जो शॉकिंग रिजल्ट मैंने देखा है। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा और कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। दोस्तों, Portulaca बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट है। जो इसका फ्लावरिंग टाइम होता है वो गर्मियों का होता है और बारिश सर्दियों तक ये पूरे ऑल टाइम फ्लावरिंग करता रहता है और उसके बाद फिर ये सर्दियों में डॉर्मेंसी में चला जाता है। उस समय ये पौधा आपको पूरी तरह से ख़त्म सा नज़र आएगा, लेकिन आपको उस पौधे को उखाड़ के फेंकना नहीं है, उसको वैसे ही डॉर्मेंसी पीरियड में छोड़ देना है। जब February का टाइम आए तो उसको आपको रिपॉट करना है। रिपॉट कैसे करना है उसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। रिपॉटिंग करने के बाद आपका पौधा नई ग्रोथ ले लेता है और फिर वो बूसी होने लग जाता है। तो उसमें आपको करना क्या होता है, जब पौधा नई ग्रोथ पे स्टार्ट होता है तो उसमें आपको पिंचिंग करना होता है, जिससे कि पौधे की मल्टीपल ब्रांचेस निकल के आए। जब मल्टीपल ब्रांचेस होती हैं तो छोटे से छोटे गमले में ढेर सारी कलियां निकल के आती हैं। और Portulaca जो है बहुत फास्ट ग्रोइंग प्लांट है। जब ये अपने ग्रोइंग सीजन में होता है तो इसकी जो देख सकते हैं आप, इसमें से मैंने ढेर सारी जो है पिंचिंग करी हुई है और आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये ग्रो करके पूरी तरह से भर गया है। और इसको रिपोर्टिंग के टाइम पे भी आप लोगों ने देखा होगा कि कैसा रिपोर्टिंग के टाइम पे ये था। तो पहली चीज़ तो ये है दोस्तों, बहुत ही आवश्यक इसके लिए। दूसरी कि आपको जो Portulaca प्लांट है इसे फुल सनलाइट देना है। सन लविंग प्लांट है ये, तो फुल सनलाइट में काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। और उसके बाद मैं बताऊँ आपको, इसमें वाटरिंग जो है बहुत अत्यधिक मात्रा में नहीं देना है। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में देंगे, ये एक तरह से सैकुलेंट प्लांट है जो कि पत्तियों में अपने वाटर को एब्जॉर्ब करके रखता है। मैं अगर आपको दिखाऊं कैमरे में शायद अगर कैप्चर हो तो अगर हम इसकी पत्तियों को यूँ मसलेंगे तो आप मसल के एक बार चेक करेंगे तो देखिए इसमें वाटर एब्जॉर्ब रहता है, वाटर को होल्ड रखता है ये। तो सेकुलेंट टाइप का प्लांट है, बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है। अगर बहुत ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो पौधे में फंगस आएगा और पौधा ख़राब होने लग जाएगा। बारिश के टाइम में इसे ऐसी जगह पर रखें जहां इसमें डायरेक्ट रेनी वाटर ना जाता हो, और अगर ऐसी जगह पर रख रहे हैं जहां पानी डायरेक्ट इसमें गमले में जा रहा है बारिश का, तो मिट्टी इतनी ज़्यादा पोरस होनी चाहिए कि इसमें पानी बिल्कुल भी होल्ड ना हो, सारा पानी ड्रेनेज होल के रास्ते बाहर निकल जाए।
फिर दोस्तों, जो तीसरी चीज़ है कि इसको जो है, जो आप कंपोस्टिंग करते हैं, कंपोस्टिंग कैसे करना है? जब पौधा फ्लावरिंग के स्टेज पे आता है तो मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए मैं जो कंपोस्ट देता हूँ इसमें सीवीड का लिक्विड कंपोस्ट मैं इसमें यूज करता हूँ। उसके अलावा मैं बनाना पिल फर्टिलाइज़र, ये दो चीज़ें ही सिर्फ मैं इसमें यूज करता हूँ। ये केले के छिलकों को मैंने इस पानी में काट के डाल दिया है और पूरे 48 घंटे हो गए हैं इसको। अब इस पानी में हम जितना पानी ये कंपोस्ट बनाऊँ उतना ही पानी इसमें ऐड करेंगे और दोनों गमलों में हम बराबर बराबर दे देंगे। इससे दोस्तों जो इसमें फ्लावरिंग कैपेसिटी है वो बहुत अच्छे से इंक्रीज हो जाती है और जो पौधे में आप देख सकते हैं कितनी सारी कलियां, आपको कोई भी ब्रांच ऐसी नज़र नहीं आएगी जिसमें कलियां ना हों, और फूल तो ऑलरेडी खिल ही रहे हैं। <clears throat> तो दोस्तों ये कंपोस्ट है इसका, जो आप इसको में दे सकते हैं। नियमित अंतराल पे आप दें, महीने में एक बार आप केले की कंपोस्ट दें, केले के छिलके से बना हुआ लिक्विड कंपोस्ट, और एक बार सीवीड का कंपोस्ट दें, बहुत ही अच्छी ग्रोथ पे आपका पौधा नजर आएगा। मैं और भी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मैंने ये नया बनाया हुआ है टोकरी, तो इसमें भी देखिए सारी कटिंग्स लगाई हुई हैं और सब कटिंग्स काफ़ी अच्छे से डेवलप कर गई हैं, ग्रो कर गई हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि इसको Portulaca की खूबसूरती को और अधिक बढ़ाने के लिए आप सिंगल कलर ना लगाएं, जिस भी गमले में आप लगा रहे हैं मल्टी कलर लगाएं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे इस गमले में, ये देखिए ये पर्पल कलर है, ये वाइट एंड पिंक कलर है, साथ में ये देखिए ये प्योर वाइट है, इधर देखिए आप ऑरेंज कलर है, और अभी एक दो कलर और है दोस्तों जो खिले नहीं हैं, वो मैं जब खिल जाएंगे तो उसकी पिक्स अपलोड करूँगा। तो इस प्रकार से अगर आप लगाते हैं और सारे कलर एक साथ खिलते हैं इसमें तो बहुत ही खूबसूरत देखने में लगता है ये। फिर दोस्तों मैं बात करूं तो बारिश में जो केयर होती है इसकी, नॉर्मल डेज में जो होता है इसके फ्लावर्स खिलते हैं और फिर वो सूख के गिर जाते हैं, उनसे कोई दिक्कत नहीं होती। पर बारिश में क्या होता है देखिए इस प्रकार से जब पानी इनके फूलों पे आता है तो ये फूल वैसे एक दिन के लिए होते हैं, इसे 9'o clock भी बोला जाता है क्योंकि सुबह 9-10 बजे के आसपास इसके फूल खिलते हैं और शाम होते होते धूप खत्म होते होते इनके फूल फिर मुरझा जाते हैं। तो जब बारिश का पानी इस पर गिरता है तो आप देखिए इस प्रकार से ये गलने लगता है और गल के गिरता नहीं है बल्कि इसी में सड़ जाता है और सड़ने से फंगस पैदा होती है। तो आप इन्हें इस प्रकार से अपने हाथों से हटा दें। इससे एक और चीज़ क्या होती है दोस्तों कि जो दूसरी कलियां हैं सभी ब्रांचेज में लगभग दो कलियां या तीन कलियां एक साथ निकल के आती हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो फूल खिलने के बाद दूसरी कली बची हुई है छोटी सी, इसकी ग्रोथ पे कोई असर नहीं आएगा अगर आप ये फूल रिमूव कर देते हैं तो। जो खिले हुए फूल हैं, गल गए हैं, सूख गए हैं, मुरझा गए हैं, उन्हें आप हटा दें।
और दोस्तों उसके बाद क्या करना है आपको कि किसी भी फंगिसाइड पाउडर का, जैसे देखिए मैंने इसमें सॉफ्ट फंगिसाइड पाउडर का लिक्विड बना रखा है और इसको जो है हमें इस पर स्प्रे कर देना है बारिश के बाद। इससे क्या होगा कि जो फंगस पैदा होने का डर होगा वो नहीं आएगा। देखिए इस प्रकार से हमने सभी पूरे पौधे पे स्प्रे कर देना है। तो कोई भी फंगस जो पनप रहा होगा ऐसा कुछ नहीं आएगा, तो आपका पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा और काफ़ी अच्छे से फ्लावर प्रोड्यूस करता रहेगा। तो ये हो गई दोस्तों इसकी केयर। अब बात करते हैं हम इसकी जो प्रोपेगेशन है। आप सभी जानते हैं कि इसकी जो कटिंग्स हैं बहुत ही ईजिली ग्रो कर जाती हैं, चाहे आप कैसी भी कटिंग्स ले लीजिए। मैं आपको इन इनके रिजल्ट्स भी दिखाता हूँ जो मैंने कटिंग्स ग्रो की हुई हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बताऊँ, जो इनकी लीव्स हैं, जो हेल्दी लीव्स हैं, जैसे ये देखिए, ये लीव्स मैंने ले ली, ये देखिए ये लीव्स मैंने यहाँ से तोड़ ली। अब आप इस लीव्स को भी अगर मिट्टी में दबा देते हैं तो यहाँ से भी रूट्स निकल आती है और आपका ये नया पौधा तैयार हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा कटिंग अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप इन लीव्स से भी नए पौधे तैयार कर सकते हैं। मैं इसके रिजल्ट भी आपको दिखाता हूँ। पहले मैं इनकी कटिंग्स के रिजल्ट दिखा दूँ। ये देखिए इसमें मैंने सारी कटिंग्स लगाई हुई हैं ये टोकरी में। और दोस्तों इस टोकरी में कटिंग्स लगाते टाइम कुछ कटिंग्स मेरी नीचे गिर गई थी जिसको मैंने हटाया नहीं था। तो आप देख सकते हैं ये कटिंग सिर्फ इस गमले में गिर गई थी, इसकी ब्रांच Portulaca की इस गमले में गिर गई थी। और आप देखिए ये कटिंग कितने अच्छे से प्रोपेगेट हो चुकी है। और आपको मैं दिखा भी दूं, ये देखिए ये जो ब्रांच है ये ये देखिए ये सीधा स्टेम यहाँ गिरा हुआ है, बिल्कुल मिट्टी में इसे दबाया नहीं गया है। देखिए बिल्कुल भी मिट्टी में इसे दबाया नहीं गया है और ऊपर गिरने के कारण, मिट्टी में टच रहने के कारण इसमें से रूट्स निकल आई हैं और ये काफ़ी अच्छा फिर ग्रोथ करने लगा। इसी के साथ इधर देखिए ये दूसरा पौधा इसी तरह से नीचे गिरने की वजह से इसमें भी रूट निकल आई है और ये अच्छे से ग्रोथ करने लगा। अब जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है इसकी जो लीव्स से मैंने तैयार किए हुए हैं प्लांट्स, उसको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मेरा हैंगिंग बास्केट है जिसमें मैंने लीव्स लगाए हुए हैं, उसको मैं आपको दिखाता हूँ रिजल्ट। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं आपको इधर दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो लीव्स मैंने लगा रखी हैं इसमें मैं आपको ये देखिए ये इसकी रूट देखिए, इस लीफ से निकली हुई रूट, और बहुत ही जल्द इसमें से नई नई ब्रांचेज आनी शुरू हो जाएंगी। तो इस प्रकार से भी आप चाहें तो Portulaca को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। आप ये देखिए ये लीफ से लगाए हुए सारे ये पूरे गमले को मैंने लीव्स, लीफ से भर रखा था, तो सारे तो प्रोपेगेट नहीं हुए, पर काफ़ी हद तक इसमें लीफ सक्सेस रही हैं, प्रोपेगेशन इनका सक्सेस रहा है और इनमें देखिए ये काफ़ी हेल्दी और ग्रोथ भी इनकी स्टार्ट हो गई है। तो इस प्रकार से अगर आप चाहते हैं, अगर आपको ब्रांचेज ज़्यादा नहीं मिलती हैं तो आपको करना कुछ नहीं, इस प्रकार से आपने लीफ लेनी है अपने पौधे की और इसको हल्का सा इस प्रकार से मिट्टी में दबा देना है और आप देखेंगे कि इसमें से रूट निकल आती है और ये पौधा फिर ग्रोथ, ये जो लीव्स है ये पौधे में तब्दील हो जाएगा। तो दोस्तों ये रिजल्ट काफ़ी शॉकिंग रहा मेरे लिए और मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए इसे। अगर दोस्तों जानकारी पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।